काम की बातें। शरीर में जमी गंदगी को निकालने के लिए कौन से फल खाएं? सेब। सेब में फाइबर और पानी भरपूर मात्रा में होते हैं, जो आंतों को हाइड्रेट रखकर शरीर में जमा गंदगी को बाहर निकालने में सहायक है। इसी के साथ यह गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल एक्टिविटी रेट को भी इंक्रीज करता है, जिससे पेट की गंदगी आसानी से पास हो जाती है। चुकंदर यह भी शरीर से विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालकर खून को बढ़ाने का काम करता है। इसमें बिटालिन्स नामक फाइटोन्यूट्रिएंट पाया जाता है, जो बॉडी डिटॉक्सिफिकेशन का कार्य करता है। इसे लिवर भी साफ रहता है। नाशपाती। नाशपाती में भी बहुत मात्रा में फाइबर और पानी होता है, जो पेट और आंत के विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालने का कार्य करते हैं। इससे मल मुलायम हो जाता है तो आसानी से बाहर निकल जाता है। केला। केले में भी फाइबर और जल बहुत मात्रा में होते हैं। इसी के साथ ही इसमें पोटेशियम, विटामिन, फोलेट भी होते हैं, जो आंतों में जमा गंदगी को बाहर निकालने में सहायक है। यह कब्ज, कब्ज, गैस आदि पेट से जुड़ी अन्य समस्याओं में राहत देता है। एवोकाडो। इसमें फाइबर होता है, जो आंतों में जमा गंदगी को बाहर निकालने में सहायक है। इसी के साथ इसमें एंटीऑक्सीडेंट और ग्लूटाथियोन होता है, जो आंत की दीवार की कोशिकाओं को रिपेयर करते हैं। चकोतरा। इसमें भरपूर पानी, नारिंगेनिन नामक एंटीऑक्सीडेंट और फाइबर के साथ ही विटामिन सी का भरपूर स्रोत है। यह कैसी भी कब्ज हो उसे दूर कर देता है। इसके तरल पदार्थ फाइबर को उत्तेजित करते हैं, जिससे पाचन क्रिया ठीक रहता है, कब्ज की समस्या नहीं होती है और शरीर में जमी गंदगी धीरे धीरे बाहर निकाल जाती है। चकोतरा नहीं मिले तो नींबू का प्रयोग कर सकते हैं। स्ट्रॉबेरी। इसमें भी भरपूर मात्रा में फाइबर होता है। यह फल कब्ज और गैस को दूर करके आंत में जमा गंदगी को बाहर निकालता है। यह फल आंत में स्वस्थ बैक्टीरिया बनाता है, जिससे सभी विषाक्त पदार्थ बाहर निकाल जाते हैं। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें और ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।